तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ions की, आयनों की। हम जानते हैं कि जब किसी भी सॉल्ट को, किसी भी लवण को जब हम जल में घोलते हैं तो वो आयनों में टूट जाता है। ऋण आयन और धन आयन दो प्रकार के आयन होते हैं जो कि ज़्यादातर अकार्बनिक लवण बनाते हैं जब वो जल में घोले जाते हैं। इसके अलावा कार्बनिक लवण भी होते हैं, ऑर्गेनिक सॉल्ट भी होते हैं जो कि ions देते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम कुछ बेसिक ions के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पर देख रहे हैं हाइड्रोजन आयन जो होता है उसको हम H पॉजिटिव लिखते हैं, इसको हम प्रोटॉन भी बोल सकते हैं। इसके बाद सोडियम आयन की बात की जाए तो Na वन पॉजिटिव होता है। चार्ज का आपको विशेष ध्यान रखना है क्योंकि चार्ज ही होता है जिससे हम धन आयन और ऋण आयन का चार्ज बैलेंस करके कोई भी सॉल्ट बना सकते हैं और उसको समझ सकते हैं कि उसका नाम क्या होगा और उसका सूत्र क्या होगा। इसके बाद पोटेशियम पर भी वन पॉजिटिव चार्ज होता है क्योंकि एस ब्लॉक के फर्स्ट ए ग्रुप का ये एलिमेंट है। तो एस ब्लॉक के फर्स्ट ए ग्रुप के जो भी एलिमेंट होंगे उन पर वन पॉजिटिव चार्ज होता है और जो सेकंड ए ग्रुप के तत्व होते हैं उन पर टू पॉजिटिव चार्ज होता है। ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो एमोनियम आयन की बात की जाए तो एमोनियम आयन एक नाइट्रोजन चार हाइड्रोजन परमाणुओं से मिलकर बना होता है और इस पूरी एंटिटी पर, इस पूरे आयन पर वन पॉजिटिव चार्ज होता है। इसको हम अमोनियम आयन कहते हैं। और ये सभी आप लेफ्ट साइड पे जो देख रहे हैं आयन, ये सभी दोस्तों धन आयन हैं। सिल्वर की बात की जाए तो सिल्वर दोस्तों ए जी वन पॉजिटिव होता है। सिल्वर क्या होता है दोस्तों, ए जी वन पॉजिटिव होता है, इस पर भी वन पॉजिटिव चार्ज होता है। कैल्शियम की बात की जाए, अभी जो मैंने आपको बताया कि कैल्शियम एस ब्लॉक के सेकेंड ए ग्रुप का तत्व है, तो इस पर कितना चार्ज होगा दोस्तों, इस पर टू पॉजिटिव चार्ज रहेगा, दो धनात्मक आवेश रहेगा। तो कैल्शियम आयन इस तरह से हो गया। अब बात करते हैं आयरन टू पॉजिटिव की, जिसको हम फेरस आयन भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं दोस्तों, फेरस आयन भी कहा जाता है। एफ ई टू पॉजिटिव होता है दोस्तों फेरस आयन। कॉपर की बात की जाए दोस्तों तो सी यू टू पॉजिटिव जो होता है ये क्यूप्रिक आयन होता है। सी यू टू पॉजिटिव ये क्यूप्रिक आयन होता है और सी यू वन पॉजिटिव जो होता है वो क्यूप्रस आयन होता है। तो क्यूप्रस और क्यूप्रिक में आपको अंतर पता होना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं लेड की, तो पी बी टू पॉजिटिव हमें मिल, अ, देखने को मिलता है कई सारे सॉल्ट में। पी बी सी एल टू देख लो, पी बी सी ओ थ्री देख लो, कई सारे सॉल्ट आपको लेड के मिल जाएंगे। तो पी बी टू पॉजिटिव यहाँ पर आप लिखेंगे लेड आयन के लिए।
और भी ऑक्सीकरण अवस्था पाई जाती है, लेकिन पी बी टू पॉजिटिव दोस्तों कई सारे सॉल्ट में पाया जाता है। आयरन थ्री पॉजिटिव की बात की जाए तो एफ ई थ्री पॉजिटिव को फेरिक आयन कहते हैं, इसको फेरिक आयन कहते हैं। एफ ई टू पॉजिटिव को फेरस कहते हैं, जबकि एफ ई थ्री पॉजिटिव को फेरिक कहते हैं। F E two positive, F E three positive में अंतर आपको पता होना चाहिए। एफ ई टू पॉजिटिव जो होता है वो फेरस सॉल्ट बनाता है, जैसे ferrous sulphate, F E S O four, ferrous chloride, ठीक है। जबकि ये क्या बनाता है, ये फेरिक लवण बनाता है, फेरिक सॉल्ट बनाता है। जैसे बनाएगा फेरिक क्लोराइड, क्या हो जाएगा F E C L three, ठीक है, ferric hydroxide F E O H का होल थ्राइज। होल थ्राइज क्यों, एक ऋणायन के तीन आयनों की आवश्यकता इसीलिए पड़ रही है क्योंकि फेरिक पर थ्री पॉजिटिव है, और जितना पॉजिटिव होगा उतना ही निगेटिव बैलेंस करके हमें सॉल्ट बनाना होता है, या तभी वो लवण बन पाता है। एल्यूमिनियम की बात की जाए तो एल्यूमिनियम पर भी दोस्तों थ्री पॉजिटिव चार्ज होता है, ए एल थ्री पॉजिटिव। तो कोई सॉल्ट अगर हम बनाएंगे एल्यूमिनियम के तो वो किस तरह से होंगे, A L C L three aluminium chloride हो सकता है, ए एल ओ एच का होल थ्राइज एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड हो सकता है। क्यों हुआ ये? क्योंकि क्लोरीन के, क्लोराइड के एक आयन पर वन निगेटिव होता है, तो तीन निगेटिव हमें लगेंगे तीन पॉजिटिव को आ, पूरा करने के लिए या एक दूसरे को संतुष्ट करने के लिए जो चार्ज लगेगा वो बराबर और विपरीत चार्ज होना चाहिए। Opposite charge, equal and opposite charge मिलकर ही दोस्तों सॉल्ट बनता है। अब दोस्तों हम निगेटिव आयन की बात करेंगे। मेन निगेटिव आयंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप Class 8 से लेके अगर आप 12th में हैं या किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो ये बेसिक बातें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। हाइड्रोक्साइड की बात करेंगे तो ओ एच निगेटिव आयन जो होता है दोस्तों ये हाइड्रोक्साइड आयन होता है, हाइड्रोक्साइड आयन होता है। क्लोराइड की बात की जाए तो सी एल वन निगेटिव होता है, इसी तरह से फ्लोराइड भी होगा, क्या होगा एफ वन निगेटिव, ब्रोमाइड भी होगा बी आर निगेटिव और आयोडाइड भी होगा आई निगेटिव। तो यहाँ पर सभी हैलोजन आयंस जो होते हैं, हैलोजन एनायंस जो होते हैं, ऋणायन की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, तो उन पर वन निगेटिव चार्ज ही आपको देखने को मिलेगा। एक्स निगेटिव से हम इनको शो कर सकते हैं, कॉमनली इनको हम प्रदर्शित करेंगे। नाइट्रेट की बात की जाए दोस्तों तो नाइट्रेट पर क्या चार्ज रहता है, नाइट्रेट का चार्ज रहता है N O three one negative, पूरी एंटिटी पर चार्ज वन निगेटिव रहता है। तो सोडियम नाइट्रेट बना लो, ठीक है, यहाँ पे क्या बन जाएगा एन ए एन ओ थ्री, इस पर एक पॉजिटिव इस पर एक निगेटिव, तो बन जाएगा N A N O three. Potassium nitrate भी आप बना सकते हो K N O three, one positive one negative, एक दूसरे को संतुष्ट कर दिया, एक दूसरे से मिल गए तो बन जाएगा पोटेशियम नाइट्रेट। अमोनियम नाइट्रेट भी बन जाएगा N H four N O three. बस आपको ये देखना है कि सिमिलर चार्ज आपको बैलेंस करने होते हैं, similar and opposite, equal and opposite charge जब आप बैलेंस करेंगे तभी कोई सॉल्ट बनेगा। इसके बाद सिल्वर नाइट्रेट भी बन जाएगा, ए जी एन ओ थ्री बन जाएगा। कैल्शियम नाइट्रेट कैसे बनेगा? कैल्शियम का तो एक आयन रहेगा, कैल्शियम का तो एक आयन रहेगा, लेकिन एन ओ थ्री के हमको दो करना पड़ेंगे, क्योंकि तभी हमारा संतुष्ट होंगे चार्ज, क्योंकि नाइट्रेट पर वन निगेटिव है, कैल्शियम पर टू पॉजिटिव है, तो हमें नाइट्रेट के दो आयन देने पड़ेंगे, दो आयन लिखने पड़ेंगे, रखने पड़ेंगे, तभी हमारा कैल्शियम नाइट्रेट बनेगा। इसी तरह से एसीटेट की बात की जाए तो एसीटेट पर वन निगेटिव होता है, सोडियम से मिला दो तो क्या बन जाएगा, सोडियम एसीटेट बन जाएगा, अमोनियम एसीटेट भी बन जाएगा, पोटेशियम एसीटेट अगर मिला देंगे, ठीक है, सिल्वर एसीटेट भी बन जाएगा। कैल्शियम एसीटेट कैसे बनेगा? कैल्शियम एसीटेट के लिए हमें एसीटेट के तो दो आयन, दो ऋणायन लेने पड़ेंगे और कैल्शियम का एक ही रहेगा क्योंकि इस पर टू पॉजिटिव चार्ज है। इसी तरह से बाइकार्बोनेट आयन जो होता है H C O three one negative होता है। और कार्बोनेट आयन की बात की जाए दोस्तों तो कार्बोनेट आयन जगह नहीं है, लेकिन यहाँ पर समझ सकते हैं आप, कार्बोनेट आयन होता है सी ओ थ्री टू निगेटिव, तो ये कार्बोनेट आयन होता है। तो सोडियम बाइकार्बोनेट बन सकता है दोस्तों, इसके अलावा पोटेशियम बाइकार्बोनेट भी, अमोनियम बाइकार्बोनेट भी, सिल्वर बाइकार्बोनेट भी, ये सब बन जाएंगे। सल्फाइड की बात की जाए तो दोस्तों सल्फाइड पे होता है एस टू निगेटिव, ये सल्फाइड आयन रहता है। ऑक्साइड आयन की बात की जाए तो ओ टू निगेटिव, ये ऑक्साइड होता है। सल्फेट की बात की जाए दोस्तों तो sulphate S O four two negative होता है। अब यहाँ पे देखो, इस पर है टू पॉजिटिव, इस पर है टू निगेटिव, दोनों को आपस में मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, C U S O four, क्योंकि बराबर और विपरीत चार्ज है, एक दूसरे को न्यूट्रल कर देंगे तो हमारा सॉल्ट, हमारा लवण बन जाएगा, कॉपर सल्फेट बन गया। लेड सल्फेट की बात की जाए तो पी बी टू पॉजिटिव है, ठीक है, S O four two negative है, तो ये भी दोनों आपस में क्लैश करेंगे या मिलकर लेड सल्फेट बना देंगे। क्या बना देंगे, P B S O four, P B S O four बन जाएगा। इसी तरह से अगर बात की जाए, अब यहाँ पर मैं आपको एक वो देता हूँ, सवाल देता हूँ, आप कमेंट बॉक्स में बताना कि फेरिक सल्फेट हम कैसे बनाएंगे। अब देखो यहाँ पर एफ ई पर थ्री पॉजिटिव है और एस ओ फोर पर टू निगेटिव है, ठीक है, एस ओ फोर पर टू निगेटिव है, तो एस ओ फोर के अगर हम तीन आयन ले लेंगे तो वो हो जाएंगे माइनस सिक्स, ठीक है, और यहाँ पर अगर हम एफ ई के दो ले लेंगे तो यहाँ पर प्लस सिक्स हो जाएंगे, तो इधर प्लस सिक्स इधर माइनस सिक्स, तो दोनों का सॉल्ट बन जाएगा, फेरिक सल्फेट बन जाएगा, F E two S O three का होल थ्राइस।
कार्बोनेट मैंने बता ही दिया आपको कार्बोनेट कैसे बनेगा। यहाँ पर आपको carbonate C O three two negative, C O three two negative है। अब यहाँ पे देखो फेरस पर भी टू निगेटिव है, एक सेकेंड, फेरस पर भी टू निगेटिव है, तो यहाँ पर क्या बन जा बन सकता है, फेरस कार्बोनेट क्या बन गया, F E C O three two negative, मतलब जितना पॉजिटिव उतना निगेटिव आपस में मिला दो, लवण बन जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा। लेड कार्बोनेट भी बन जाएगा P B C O three, क्योंकि पी बी पर टू पॉजिटिव है, सी ओ थ्री पर टू निगेटिव है, तो P B C O three हो जाएगा। इसके बाद बात की जाए इसकी, तो इसका कमेंट बॉक्स आप कराना कि फेरिक कार्बोनेट कैसे बनेगा, एल्यूमिनियम कार्बोनेट कैसे बनेगा, ए एल थ्री, ठीक है, A L, A L two C O three का होल थ्राइस बनेगा, क्योंकि थ्री पॉजिटिव के जब हम दो लेंगे तो यहाँ पर बन जाएगा ए एल टू, कितना हो गया टोटल सिक्स पॉजिटिव, क्योंकि एक ए एल पर थ्री पॉजिटिव था तो दो ए एल पर सिक्स पॉजिटिव हो जाएंगे, और इसके हम कितने लेंगे, इसके थ्री ले लेंगे, तो सी ओ थ्री का होल थ्राइस, तो ये हो जाएगा थ्री, सिक्स निगेटिव, तो बन जाएगा एल्यूमिनियम कार्बोनेट। तो इस तरह से हम धनायन और ऋणायन को बनाकर दोस्तों सॉल्ट बना सकते हैं। अब बात करते हैं हम, अब दोस्तों बात करते हैं हम आ, कुछ और यहाँ पर हम आपको ions दिखाने वाले हैं जो कि सिमिलर ions होते हैं और आपको इनको अच्छे से ध्यान रखना है, बहुत ही ये इम्पॉर्टेंट है होने वाले हैं आपके लिए, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होंगे। थोड़ा रंगीन कलर पिक्चर का यूज़ करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर सिमिलर टाइप्स एनायंस की बात करेंगे हम, सिमिलर टाइप्स एनायंस की बात करेंगे इस पूरे आ, पेज में। सिमिलर टाइप मिलते जुलते एनायन है, थोड़ा सा अंतर होता है और वहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो जाती है और वहाँ पर आपकी Chemistry निल हो जाती है, क्योंकि जब हमें फॉर्मूला ही नहीं पता होगा सॉल्ट का तो फिर हम क्या ही रिएक्शन करेंगे और क्या ही हम Chemistry पढ़ पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हम आ, सबसे पहले देखेंगे सिमिलर टाइप एनायंस। क्या ये तस्वीर, ये इमेज आपको सही दिख रही है? मुझे थोड़ी धुंधली दिख रही है, इसीलिए मैंने ये इमेज यहाँ पर आपको आ, लगा दी है। तो सबसे पहले देखते हैं हम सिमिलर टाइप्स एनायंस। एनायंस का मतलब क्या होता है? एनायंस का मतलब होता है ऋण आयन और कैटायन का मतलब होता है धन आयन। तो एक जैसे मिलते जुलते एनायन कौन से होते हैं यहाँ पर हम देखने वाले हैं। नाइट्रेट दोस्तों N O three one negative होता है। इसके बाद नाइट्राइट, अब देखो नाइट्रेट और नाइट्राइट कितने मिलते जुलते वर्ड हैं, लेकिन यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाती है। तो N O two one negative जब आप रखेंगे तो ये नाइट्राइट होगा और नाइट्रेट क्या होता है, N O three one negative.
इसी तरह से नाइट्राइड की बात की जाए तो नाइट्राइड एन पर थ्री निगेटिव चार्ज, ये जो आ, हमारा एनायन बनेगा, ये जो ऋणात्मक आयन बनेगा, ये नाइट्राइड कहलाएगा, नाइट्राइड। इसके बाद एजाइड आयन की बात की जाए, एजाइड आयन क्या होता है, N three one negative, N three one negative. तो कितने क्लोज क्लोज ये आयन आपस में एक दूसरे से मिलते हैं। नाइट्रेट नाइट्राइट के साथ मिलता जुलता है तो कंफ्यूजन हो सकता है, ध्यान रखना। N O three one negative nitrate होता है, N O two one negative nitrite होता है। नाइट्राइट क्या होता है दोस्तों, नाइट्राइट होता है हमारा एन थ्री निगेटिव और एजाइड क्या होता है, एन थ्री वन निगेटिव। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे एल्यूमिनेट के बारे में, तो A L O two one negative ये होता है एल्यूमिनेट आयन। अब बना दो सोडियम एल्यूमिनेट बना दो, ठीक है, पोटेशियम एल्यूमिनेट बना दो, यहाँ पर माइनस वन निगेटिव है, सोडियम पर वन पॉजिटिव है, आपस में मिल जाएंगे, एक दूसरे से क्लैश कर जाएंगे, आपस में अट्रैक्ट कर लेंगे दोनों आयन, एक होगा धन आयन, एक होगा ऋण आयन, आपका सॉल्ट बन जाएगा। तो ये चीज़ बहुत ही आवश्यक है जो कि आपको पता होना चाहिए अगर आप Chemistry कहीं पर भी पढ़ रहे हैं। जिंकेट की बात की जाए तो Z N O two two negative, ये दोस्तों होता है जिंकेट। ये क्या होता है, जिंकेट, ध्यान दीजिएगा, Z N O two two negative, ये जिंकेट है। क्रोमेट की बात की जाए तो C R O four two negative, यहाँ पर टू निगेटिव आपको दिख रहा होगा, C R O four two negative. Silicate की बात की जाए दोस्तों तो सिलिकेट क्या होता है, S I O three two negative. ये सिलिकेट क्या होता है, S I O three two negative, ये सिलिकेट आयन बन जाएगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं कुछ और मिलते जुलते एनायंस की, ऋण आयनों की। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे दोस्तों, इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए आपको सब्सक्राइब करके रखना है exams with MS YouTube channel को। अच्छे अच्छे आपको tips, tricks, tutorials, model paper, question paper सभी कुछ यहाँ पर हम आपको मिलता रहता है। यूपी बोर्ड नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक कंप्लीट तैयारी आपको यहाँ पर मिलती रहती है। सल्फेट आयन की बात की जाए, सल्फेट आयन हम देख चुके हैं S O four two negative होता है। सल्फाइट क्या होता है, S O three two negative. कितना सा डिफरेंस है सल्फेट और सल्फाइट में। सल्फेट होता है S O four two negative और सल्फाइट होता है S O three two negative. Sulphide क्या होता है, एस टू निगेटिव। तो यहाँ पर इतना आपको ध्यान रखना है कि सल्फेट, सल्फाइट और सल्फाइड में क्या अंतर है। इसी तरह से बाई सल्फाइड की बात की जाए दोस्तों, बाई सल्फाइड की अगर बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे कि बाई सल्फेट क्या होता है, एच S O four one negative, ये हुआ हुआ बाईसल्फेट। बाईसल्फाइड क्या होगा? H S O three one negative. और बाईसल्फाइड क्या हुआ? एच एस वन निगेटिव। यहाँ पर एच अगर हम जोड़ देंगे आगे, सल्फेट आयन के आगे एच जोड़ दो तो बाईसल्फेट हो जाएगा। सल्फाइड के अगर आगे अगर एच जोड़ दो तो बाईसल्फाइड के आगे बाईसल्फाइड बन जाएगा। सल्फाइड के आगे अगर एच जोड़ दो तो ये बाईसल्फाइड बन जाएगा। इतना सिंपल है ये। कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट में आपको अंतर पता ही है कि कार्बोनेट होता है C O three two negative और ये बाइकार्बोनेट होता है H C O three one negative. तो सोडियम बाइकार्बोनेट बनाने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? सोडियम और एच सी ओ थ्री बन गया बाइकार्बोनेट। जबकि कार्बोनेट बनाने के लिए अगर हम सोडियम का कार्बोनेट बनाना कि सोडियम पर वन पॉजिटिव होता है तो एन ए के टू लगेंगे, क्योंकि यहाँ पर माइनस टू है। और क्या लगेगा? सी ओ थ्री टू निगेटिव का एक लगेगा, मतलब सी ओ थ्री रख देंगे तो ये बन जाएगा N A two C O three. ये करना होता है, ठीक है। अब देखते हैं हम कुछ और एनायंस के बारे में। मैग्नेट और पर मैग्नेट, मैग्नेट और पर मैग्नेट देखते हैं। तो मैग्नेट आयन क्या होता है दोस्तों? यहाँ पर हम देखेंगे कि मैग्नेट आयन होता है M N O four two negative, ये होता है मैग्नेट आयन। और पर मैग्नेट आयन क्या होता है? M N O four one negative. अब देखो पोटेशियम पर मैग्नेट बनाने के लिए हम क्या करते हैं? के एम एन ओ फोर, यही तो लिखते हैं, पोटेशियम पर मैग्नेट लाल दवा। तो यहाँ पर एक ही पोटेशियम का हमने आयन यूज़ किया, क्योंकि यहाँ पर पर मैग्नेट आयन पर वन निगेटिव है, पोटेशियम पर वन पॉजिटिव है। जब फॉर्मूला लिखते हैं तो पॉजिटिव निगेटिव नहीं दिखाते हैं, बट हमें ये पता होता है कि वन पोटेशियम पर पॉजिटिव है और पर मैग्नेट पे निगेटिव है, दोनों को मिला दो, क्या बन गया? पोटेशियम पर मैग्नेट। अगर मैग्नेट बनाना होता हमें पोटेशियम का तो हमें लिखना पड़ता K two M N O four, K two M N O four. क्यों? क्योंकि एम एन ओ फोर पर इसमें टू निगेटिव है, तो ये कहलाएगा फिर पोटेशियम मैग्नेट। इसी तरह से क्रोमेट क्या है? इसी तरह से क्रोमेट होता है C R O four two negative और डाइक्रोमेट होता है C R two O seven two negative. ठीक है, पोटेशियम क्रोमेट होता है, पोटेशियम डाइक्रोमेट भी होता है। पोटेशियम क्रोमेट अगर हम लिखना चाहेंगे तो के से K two C R O four लिखेंगे। ठीक है, पोटेशियम क्रोमेट हो गया। पोटेशियम डाइक्रोमेट अगर हमें लिखना है तो क्या लिखेंगे? K two C R two O seven, दोनों पर ही टू निगेटिव चार्ज है। क्रोमेट और डाइक्रोमेट आयन होते हैं। इसके बाद बात की जाए ऑक्साइड आयन, बहुत कंफ्यूजन करते हैं दो, दोस्तों। ऑक्साइड पे होता है ओ टू निगेटिव, परऑक्साइड पर होता है ओ टू टू निगेटिव, इसके बाद सुपर ऑक्साइड पर होता है ओ टू वन निगेटिव। बहुत ही अच्छा यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। ओ टू टू निगेटिव क्या हो जाएगा ये दोस्तों? ये हो जाएगा ऑक्साइड। परऑक्साइड क्या हो जाएगा? ओ टू टू निगेटिव, और सुपर ऑक्साइड हो जाएगा ओ टू वन निगेटिव।
इसके बाद हाइड्रोक्साइड की बात की जाए तो हाइड्रोक्साइड पर जानते ही हैं ओ एच वन नेगेटिव होता है और हाइड्राइड आयन पर क्या होता है, एच वन नेगेटिव। इसी तरह से फॉस्फेट होता है P O four three negative, phosphite क्या होता है, H P O three two negative, H P O three two negative. और फॉस्फाइड क्या होता है, पी थ्री नेगेटिव। और हाइपोफॉस्फाइट क्या होता है, एच पी ओ टू, यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर फोकस करना, H two P O two one negative. तो ये सभी सिमिलर ions हैं, इनको ध्यान रखना है। और ऑक्साइड वाला जो कन्फ्यूज़न है, ऑक्साइड, परऑक्साइड, सल, सुपर ऑक्साइड, इन पर जितना चार्ज है जब ध्यान रखोगे तो ही सॉल्ट बना पाओगे। इनऑर्गेनिक Chemistry में और ऑर्गेनिक Chemistry में भी ज़रूरत पड़ती है इनकी, तभी आप अच्छा कर पाओगे। तो सॉल्ट का ये मैंने आपको सभी कुछ बता दिया है, इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं, इसकी कलर पिक्चर और जितनी भी इसमें स्लाइड यूज़ हुई है वीडियो में आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको सभी प्रकार के important PDF, model paper, question paper के भी पीडीएफ मिलते रहते हैं। तो यहाँ पर ये सभी आयन हैं, इनका स्क्रीनशॉट दोस्तों लेकर ज़रूर रखना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thanks for watching and listening me. आप ये वीडियो देख रहे थे exams with MS YouTube channel पर। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए।